नमस्कार साथियों। साथियों, अभी एक प्रश्न पूछा है कि कार्बन डेटिंग जो मेथड है किसी भी फॉसिल की एज को डिटरमिन करने के लिए, तो उसके बारे में थोड़ा बताया जाए। इसमें आप देखें ज़रा कि ये एक्चुअली कोई भी जीवाश्म हो, है ना, कोई जीव हो या कोई पुराना पेड़ पौधे, आप देखते हैं बहुत से जीव जंतु पेड़ पौधे मर जाते हैं, टूट के दब जाते हैं और फिर ज़मीन में सैकड़ों बरस पड़े रहते हैं। फिर उनके कभी कहीं खुदाई हुआ, आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने खुदाई किया तो वे वहाँ से जीवाश्म निकलते हैं। तो कई बार ये जानना चाहते हैं कि ये कितना पुराना होगा। तो ये जो कार्य है इसमें मदद करती हैं कई विधियाँ, जिसमें एक मुख्य विधि है जिसको हम कार्बन डेटिंग कहते हैं। ये कार्बन डेटिंग विधि की जो खोज है वो उन्नीस सौ सैंतालीस में संयुक्त राज्य अमेरिका के फिजिसिस्ट, भौतिक विज्ञान के ज्ञाता बिलियर्ड लिबी ने करा। और उसमें उन्होंने क्या बताया कि दरअसल क्या है कि कोई भी जीव जंतु या कोई भी पेड़ पौधा, पहले पेड़ पौधे की बात करते हैं, उसमें कार्बन होता है, है ना, और कार्बन वो लेता है और कार्बन फिर वो पौधों के माध्यम से जीव जंतुओं में भी पहुँच जाता है। इसका मतलब कार्बन की इनटेक, कार्बन की प्रेजेंस पेड़ पौधों में और जीव जंतुओं दोनों में ही होती है। और उसमें से कुछ कार्बन की मात्रा सी फोर्टीन जो कि रेडियो एक्टिव तत्व है की भी होती है। अब यहाँ दो वर्ड आए, सी फोर्टीन। वैसे तो आप देखेंगे कि कार्बन का जो एटॉमिक वेट है वो ट्वेल्व है, लेकिन उसका एक आइसोटोप है जिसका एटॉमिक वेट जो है फोर्टीन है, सी फोर्टीन इसीलिए उसको बोला गया। और ये रेडियो एक्टिव है। और रेडियो एक्टिव ये तत्व क्या होते हैं, तो रेडियो एक्टिव तत्व जो है ये डिके होते रहते हैं ऑटोमेटिकली, जो है ओवर द टाइम लंबे समय ऐसे ही पड़े रहते हैं और अपनी मात्रा घटती रहती है उनकी। आपने शायद यदि हाफ लाइफ पढ़ी हो, है ना, तो उसमें रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स के बारे में बताया जाता है कि ये एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड में अपनी मात्रा का उसकी आधी रह जाती है। हाफ लाइफ का मतलब यह है कि जितने भी होंगे उसके आधे रह जाते हैं उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में, तो उसको हाफ लाइफ बोलते हैं। इसका मतलब कि वो जो डिके है उसका रेट फिक्स होता है, एक पर्टिकुलर समय में आधा रह जाएगा, फिर उस उतना ही समय और बीतेगा तो वन फोर्थ रह जाएगा, आधे का आधा रह जाएगा। तो इस तरह से वो जो कार्बन फोर्टीन है, जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, जो कि उन जीवाश्म में पाया जा रहा है, और वो ध्यान दीजिएगा कि वो कार्बन फोर्टीन कन्वर्ट हो जाता है into the stable nitrogen, nitrogen में स्टेबल हो जाता है, नाइट्रोजन में कन्वर्ट हो जाता है, नाइट्रोजन स्टेबल है, नाइट्रोजन फर्दर डिके नहीं होता, है ना? और क्यों ऐसा होता है? क्योंकि नाइट्रोजन का भी जो एटॉमिक वेट है वो फोर्टीन ही है। तो कार्बन फोर्टीन इंटू नाइट्रोजन फोर्टीन है ना? इस तरह से ये रेडियो एक्टिविटी के माध्यम से चेंज होता है, कन्वर्जन हो जाता है। तो आप देखें कि किसी भी जीवाश्म में पाई जाने वाली कार्बन 14 की मात्रा और नाइट्रोजन 14 की मात्रा से आप ये पता लगा सकते हैं कि ये जो जीवाश्म हमको मिला, किसी पेड़ पौधे का हिस्सा या किसी जीव जंतु का हिस्सा जो सदियों से दबा हुआ है ज़मीन में, इसकी क्या उम्र रही होगी। और ये इससे आप 500 से लेके है ना पचास हज़ार तक की साल, पचास हज़ार साल तक की पुरानी जो रहे होंगे जीवाश्म, मतलब इतना रेंज तक आप टाइम पीरियड के बारे में पता लगा सकते हैं। तो ये है एक कार्बन डेटिंग प्रोसेस जिससे कि हम जीवाश्मों की उम्र का पता लगाते हैं। इसी तरह से आपके प्रश्न हमारी दिशा निर्देशन कर रहे हैं, आप भेजते रहिए, हम कार्य करते रहेंगे आपके लिए। धन्यवाद, नमस्कार।